Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर एग्जाम में पूछे जाने वाले जीएस यानी सामान्य अध्ययन के अंतर्गत आने वाले एक महत्वपूर्ण विषय को, जिसका नाम है सामान्य विज्ञान या जनरल science. तो सामान्य अध्ययन के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण विषय आता है, इसका नाम है जनरल science या सामान्य विज्ञान। सामान्यतः ये पता है आप सभी को, सामान्य विज्ञान के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी आ जाते हैं। लेकिन चूंकि ये सब इंस्पेक्टर का एग्जाम है जो पांच प्रमुख चरणों में, पांच अलग-अलग स्टेजेस में हो रही है, तो इसमें जो प्रीलिम्स का फेज है और मेंस का जो पार्ट है, तो इनमें आपको सामान्य अध्ययन की जरूरत पड़ेगी और उसमें आपको ये सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस दिख जाएंगे। पिछला सब इंस्पेक्टर का एग्जाम और उसके बाद इस वर्ष जो संभावित प्रश्नों का स्तर हो सकता है इस वर्ष के SI Prelims एग्जाम में, उन दोनों को हम रिलेट करेंगे कि क्या संभावित स्तर हो सकता है, क्या महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आ सकते हैं। इससे रिलेटेड जो एमसीक्यू पैटर्न पे आपका पूरा लेक्चर यानी की जो श्रृंखला चलेगी वो बिल्कुल इसी सब इंस्पेक्टर एग्जाम को फोकस करते हुए चलेगी, ताकि एग्जामिनेशन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन करने में आपको हेल्प मिल सके। अब बात आती है कि हम सामान्य विज्ञान के अंतर्गत क्या पढ़ें। क्या हम पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को ही पढ़ें? नहीं। याद रखना फ्रेंड्स कि ये तो सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आता है। अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व किए होंगे तो उसमें environment और technology के भी क्वेश्चन दिख जाएंगे, आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के भी क्वेश्चन दिख जाएंगे। इसलिए हमने सामान्य विज्ञान के अंतर्गत ये पांचों विषय को ही शामिल किया है, जिसमें कि हम environment और technology को एक पार्ट बनाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री को एक पार्ट बनाएंगे और बायोलॉजी का एक पार्ट बनेगा, जिसमें हम कहेंगे कि लेक्चर की पूरी श्रृंखला चलने वाली है। environment technology के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, फिजिक्स केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण क्वेश्चन और बायोलॉजी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और सब का अल्टीमेट गोल क्या है, आपके sub inspector exam. I hope ये सभी बातें आप समझे होंगे। बाकी आपको एग्जामिनेशन में ज़्यादा से ज़्यादा जब आप स्कोर कर लेंगे तो डेफिनेटली ये आपके सिलेक्शन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली है। आपके सभी चरणों का अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंस है। कोई भी एक चरण में आपका परफॉर्मेंस पुअर हो गया, कमज़ोर हो गया, स्कोर ज़्यादा नहीं कर पाए, तो ऑब्वियसली आपका जो फाइनल रिजल्ट है उस पर प्रभाव पड़ेगा। इसलिए मैंने अभी, मैंने भी ये प्रयास किया है कि आपको एक अच्छे प्रश्नों का और उसके में जो एक्सप्लेनेशन का जो तरीका है वो ज़्यादा बेहतर से बेहतर दे सकूं, ताकि प्रश्नों को आप डायरेक्ट यहाँ सॉल्व करेंगे, उसके अलग-अलग एंगल को भी अगर समझ जाएंगे तो आपको एग्जामिनेशन में बहुत लाभ मिलने वाला है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो चूंकि आज हमारा पहला सेशन है तो हम पहले स्टार्ट कर रहे हैं इस पार्ट से, विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण से हम अपनी पहले लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि आपको कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे। उसके बाद ये श्रृंखला चलेगी आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तक, ठीक है। तो पहला हम देखेंगे आज environment technology का पहला लेक्चर, जिसमें कि पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आप देख रहे हैं।
सॉल्व करने का प्रयास करिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर्स में पूछा भी जा चुका है अलग-अलग एग्जाम में। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था? Who among the following first coin the term biodiversity? Biodiversity का मतलब होता है जैव विविधता, है ना। किसी क्षेत्र में वनस्पति एवं जंतुओं की जितनी वैरायटी मिलती है, जितनी प्रजातियां मिलती हैं, उनको बायोडायवर्सिटी कहा जाता है। तो वो बायोडायवर्सिटी शब्द सबसे पहले किसने उपयोग किया था? C J Barrow, Edward O Wilson, Walter G Rosen या डी आर बैटिस। तो याद रखना फ्रेंड्स कि एडवर्ड ओ विल्सन को जैव विविधता का पिता कहा जाता है, फादर ऑफ बायोडायवर्सिटी कहा जाता है। लेकिन वॉल्टर जी रोजेन को कहा जाता है कि इन्होंने सबसे पहले बायोडायवर्सिटी शब्द का इन्होंने प्रयोग किया था वर्ष 1985 में। ये ईयर का खास इंपॉर्टेंस है नहीं, बस याद रखना वॉल्टर जी रोजेन ने सबसे पहले बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था। तो option C is the right answer. Now second question, Bharat में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? बहुत इजी क्वेश्चन भी है, कई बार आप पढ़े होंगे। Jim Corbett, Kanha national park, Kaziranga और गिर राष्ट्रीय उद्यान, सबकी अपनी अपनी विशेषता है। चारों ऑप्शंस अपने अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। देखो, जिम कार्बेट को पहले हैली नेशनल पार्क कहा जाता था, एक ब्रिटिशर्स के नाम पर, है ना। वर्ष 1936 में इसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद जब भारत को आज़ादी मिली, उसके बाद फाइनल देखते हैं यहाँ पे एक आयरिश मूल के एक भारतीय थे, उनका नाम था जिम कार्बेट, उनका नाम ही था जिम कार्बेट, है ना। उनको समर्पित करते हुए ये राष्ट्रीय उद्यान का नामकरण कर दिया गया, ठीक है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है? उत्तराखंड पे, आप सभी को पता होगा। तो ये जो है विश्व के प्रमुख शिकारियों में से भी इनका नाम गिना जाता है जिम कार्बेट को। और पर्यावरण संरक्षण के लिए भी ये काम करते थे। आप सोच रहे हैं ये शिकारी भी है और पर्यावरण संरक्षण कैसे? तो जो हिंसक प्रकार की जो प्रजाति, जैसे वहाँ पे बहुत ही जो कहना चाहिए हिंसक प्रकार की चीता या लायन या बाघ का एक बार क्या वहाँ पे उस एरिया में प्रभाव देखा गया था, तो उनको हटाने में इनकी भूमिका थी। और शिकारी भी बहुत फेमस थे वैश्विक स्तर पे, तो उनको समर्पित करते हुए पर्यावरण संरक्षण के लिए भी उनका इनिशिएटिव बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क इनको नामकरण किया गया था 1936 में, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है। अब बाकी देखते हैं। अच्छा, जिम कार्बेट नेशनल पार्क में भी रॉयल बंगाल टाइगर यहाँ फेमस है, ठीक है, याद रखिएगा। Kanha national park, Kanha national park को कहा जाता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट जगह है और मध्य प्रदेश में स्थित है, आप सभी को पता है। यहाँ पे जो है टाइगर की बहुत अच्छी वैरायटी मिलती है, बाघ की प्रजाति मिलती है, इसके कारण फेमस है। पूरा मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। सबसे ज़्यादा टाइगर भी मध्य प्रदेश में है, आपको पता होगा। तो जो का, कान्हा नेशनल पार्क जो है फेमस है टाइगर के लिए। काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे? आसाम पे है। काजीरंगा नेशनल पार्क का फेमस है एक सिंग वाले गेंडा के लिए, वन हॉर्न राइनोसिरोस, ठीक है, इसके लिए फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। गिर राष्ट्रीय उद्यान फेमस है एशियाटिक शेर के लिए, एशियाटिक्स लायन के लिए, ठीक है, इसके लिए फेमस है। तो ये चारों के बारे में आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ये याद रखना है, पूछा जाता है। हैली नेशनल पार्क को ही जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहा जाता है, दुनिया भारत का पहला है, स्थापना वर्ष 1936 था। बाकी ये अपडेट आपको मैंने बताया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। भारत में project tiger, project tiger start कब किया गया था? तो कब स्टार्ट किया? 1970, 1973, 1981, 1984। देखो जो प्रोजेक्ट टाइगर जो था ना, बेसिकली टाइगर की पॉपुलेशन भारत में कम हो रही थी, तो उसके संरक्षण के लिए ये प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के समय है ना, वर्ष 1973 में इसे स्टार्ट किया गया था, ठीक है, ये याद रखना। और आपको ये भी पता है कि भारत में जो राष्ट्रीय उद्यान, जो national park, wild life sanctuary है ना, वन्यजीव अभ्यारण्य वगैरह हैं, वो कब बने थे? वो इसी समय एक एक्ट आया था 1972 का, wild animals act, wild animal protection act, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम बना था। उसके बाद भारत में क्या है, राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य वगैरह जो हैं उनको एक आधिकारिक दर्जा दिया गया, वो एक्ट के तहत शामिल हो गए और भारत में इसका विस्तार हुआ। आज के डेट में देखा जाए भारत में कुल राष्ट्रीय उद्यान की संख्या 106 है, ठीक है। तो यहाँ पे बात देखते हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर का ये आंसर हो जाएगा बी, और टाइगर स्टेट सब कहा जाता है मध्य प्रदेश को, सबसे ज़्यादा टाइगर कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये बातें क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, मूव करते हैं। तो इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन greenhouse gas नहीं है पूछा है। greenhouse gas आपके एग्जामिनेशन में बहुत कई दफ़ा पूछा जाता है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन हम मिस्टेक करके आते हैं। तो क्या क्या ऑप्शन है देखिए। greenhouse gas सबसे पहले समझिए, greenhouse gas कौन होता है जो पृथ्वी का टेम्परेचर को बढ़ाता है। तो पृथ्वी का टेम्परेचर क्यों बढ़ाता है? जैसे सूर्य के प्रकाश की किरणें या सनलाइट सीधा जैसे पृथ्वी की सतह पर पड़ती हैं, पड़ने के बाद ही क्या होती हैं, रिफ्लेक्ट होती हैं या परावर्तित हो जाती हैं। तो सूर्य के प्रकाश में क्या होती हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उसमें इंफ्रारेड यानी अवरक्त प्रकाश होता है, जो गर्मी के का, का जो इसी कारण गर्मी लगती है, है ना, ठीक है। तो जो इंफ्रारेड जो होती है ये पृथ्वी की सतह पर जैसे ही पड़ती है तो उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ वायुमंडल में कुछ गैस मौजूद होते हैं जो क्या करते हैं, इस गर्मी को जो है जाने नहीं देते और पृथ्वी की सतह के ऊपर एक गर्म चीज़ का, जैसे हम शॉल ओढ़ते हैं तो हमारे ऊपर एक गर्म आवरण बन जाता है, तो ऐसा लगता है कि पूरी पृथ्वी एक शॉल ओढ़ी हुई है greenhouse gas से। इसका महत्व भी है, अगर greenhouse gas नहीं होता तो पृथ्वी का टेम्परेचर माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस चला जाता, हम और आप या कोई भी एनिमल प्लांट इसमें सर्वाइव नहीं कर पाते। greenhouse gas के कारण जो है पृथ्वी का औसत तापमान कितना है, 15 डिग्री सेल्सियस है, जिसके कारण हम रहते हैं। मीन टेम्परेचर यानी एवरेज टेम्परेचर, औसत जो है तापमान है पृथ्वी का। तो ये greenhouse gas, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये greenhouse gas पृथ्वी के लिए आवश्यक है।
जिसके कारण एक अनुकूल परिस्थिति निर्मित हो रही है और हम सब रह पा रहे हैं। अब दूसरा मैटर समझिए, अगर ये greenhouse gas बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो क्या होगा, पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा, तो ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे, जो बर्फ के जो ग्लेशियर्स हैं एंटार्क्टिका, आर्कटिक वगैरह क्षेत्रों में पिघल जाएंगे, समुद्र का स्तर बढ़ जाएगा, जो द्वीप एरिया हैं, आइलैंड्स हैं, डूब जाएंगे, बहुत बड़ा क्लाइमेट चेंज होगा, ऐसा बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। तो फिलहाल जो greenhouse gas है वो greenhouse gas को आपको नोट कर लेना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो क्या नहीं है इसका आंसर अगर देखा जाए, देखो carbon dioxide greenhouse gas है, मीथेन भी greenhouse gas है, जलवाष्प भी greenhouse gas है और अमोनिया इसका greenhouse gas नहीं है, तो ये इसका राइट आंसर है। तो चार का डी। तो क्या क्या है, तो पहला आपने देख लिया carbon dioxide है ना, ये वन हो गया, दूसरा मीथेन हो गया, अब तीसरा लिखिए यहाँ पे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये तीसरा है, ठीक है। उसके बाद नाइट्रस ऑक्साइड चौथा है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं आपका ओजोन है, ठीक है, ओजोन ओ थ्री है, ये भी greenhouse gas है, है ना। इवन आजकल कह दिया जा रहा है सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी अप्रत्यक्ष तरीके से भी क्या है, पृथ्वी का तापमान बढ़ाते हैं। बेसिकली ये पॉल्यूटेंट है, ये प्रदूषक है, जबकि ये क्या है, greenhouse gas बढ़ा रहे हैं, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। और इसमें जल वाष्प को भी आपको जोड़ लेना है, क्योंकि जल वाष्प पानी की बूंदें छोटी-छोटी जो रहती हैं उसमें तो सभी चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो यहाँ पे जल वाष्प भी है। तो ये तो तीन और इधर वन टू थ्री, तीन तीन छः आपको याद रखना है। ये ऑप्शंस में नहीं देगा, अगर पेपर थोड़ा सा कठिन टाइप का आया तो उस केस में ये दे सकता है, ठीक है। फिलहाल आपको मान के चलना है कि मुख्य greenhouse gas है, बाकी ये भी आप शामिल कर सकते हैं अगर ऑप्शन में दिया होगा तो, अदरवाइज ये प्रदूषक है, ठीक है। क्लियर हो गया। चलो अब आगे क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट पांच में निम्नलिखित में से कौन प्रोटोकॉल greenhouse gas उत्सर्जन से संबंधित है? Montreal protocol, Kyoto protocol, Basel संधि और रामसर कन्वेंशन। तो देखना, याद रखना यहाँ पे फ्रेंड्स कि दो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और क्योटो प्रोटोकॉल, ये बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है, एक साथ आता है तो। तो याद रखना क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध क्या है, greenhouse gas यानी कार्बन एमिशन या फिर कहें जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, है ना। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध कार्बन एमिशन, कार्बन उत्सर्जन, है ना, क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन या फिर ग्लोबल वार्मिंग कहें, वो एक ही शब्द अलग-अलग तरीके से घुमा के पूछता है, तो उसका आंसर क्योटो प्रोटोकॉल होता है। यहाँ पे क्या पूछा है, greenhouse gas का उत्सर्जन। तो greenhouse gas का उत्सर्जन होगा भी तो क्या है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, जैसे कार्बन उत्सर्जन होगा तो carbon dioxide बनेगा। तो फिलहाल हमको समझना है कि greenhouse gas का उत्सर्जन हो, ग्लोबल वार्मिंग हो, कार्बन उत्सर्जन हो, जलवायु परिवर्तन, चार तरीके से पूछेगा तो उसका आंसर क्योटो प्रोटोकॉल लेना है।
अब यहाँ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आता है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन परत संरक्षण से रिलेटेड, रिलेटेड है। तो ओजोन परत का संरक्षण से लेकर तीन सम्मेलन है, इनको अलग ही याद रख लेना। एक होता है वियना सम्मेलन, ठीक है, दूसरा नाम है क्या है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है, और तीसरा नाम है आपका किगाली एग्रीमेंट या किगाली समझौता। बस ये तीन ही चीज़ें ओजोन से रिलेटेड है, तो इसको अलग सेपरेट रख आप नोट कर लिए रहो, तो उसको कभी कंफ्यूज नहीं होना, अदरवाइज ये दोनों प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल में कंफ्यूजन होता है। बेसल संधि जो है बेसिकली जो टॉक्सिक एलिमेंट है, जो विषैले तत्वों का उपयोग को रोकने के लिए क्या है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की संधि बनी थी, ठीक है। जो टॉक्सिक एलिमेंट वगैरह होते हैं, जैसे कि आप देखते हैं हानिकारक जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट होते हैं, आ, जो मेडिकल वेस्ट होते हैं, है ना, इनको जो है बहुत टॉक्सिक टाइप की चीज़ें उसमें मौजूद होती हैं, तो उसके जो है उसको मैनेजमेंट को करने के लिए, उसका जो है ज़्यादा प्रसार को रोकने के लिए या उसका दुष्प्रभाव को रोकने के लिए एग्रीमेंट या संधि हुआ था, उसे बेसल संधि कहते हैं। रामसर सम्मेलन बेसिकली किसके लिए कहा किया गया था, ये क्या है, नम भूमि यानी कि वेटलैंड की संरक्षण या कंजर्वेशन के लिए किया गया था। तो पाँच का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। छठवां क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेतक है, यानी कि ये जहां मौजूद है वहां पे पता चल जाएगा प्रदूषण है या नहीं है। तो क्या है, एल्गी है, फंगी है, या फिर लाइकेन है या फर्न है, ठीक है। तो याद रखना फ्रेंड्स कि जो लाइकेन है इसका आंसर है, और ये एक्चुअल में क्या है, वायु प्रदूषण का सूचक है। वायु प्रदूषण जहां पे भी है आपको लाइकेन नहीं मिलेगा। मतलब ये कह सकते हैं कि जहां लाइकेन मिल रहा है वहां वायु प्रदूषण नहीं है या वायु का जो क्वालिटी है वो अच्छा है, ये मान सकते हैं आप। तो ये बात को ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है वायु प्रदूषण का सूचक क्या है, आपका लाइकेन है। लाइकेन क्या है, एल्गी यानी शैवाल और फंगी यानी कि कवक, दोनों का एक सिम्बायोटिक रिलेशन से प्राप्त होने वाला एक पौधा है, जिसमें हम कह सकते हैं ये शैवाल है जो हरा है, इस कारण प्रकाश संश्लेषण करता है। ये फंगस है जो बेसिकली इसको जो है सुरक्षा देता है। दोनों का सहोपकारिता या सिम्बायोटिक रिलेशन के तहत अपना जीवन यापन करते हैं। एक भी मौजूद नहीं हो तो ये अपना लाइफ साइकिल पूरा नहीं कर पाएंगे। तो ये ना हो तो ये नहीं होगा, इसके बिना दोनों एक दूसरे के बिना नहीं सर्वाइव कर सकते। क्लियर हो गया। अच्छा, प्रदूषण को लेकर हम बात करते हैं कि जो प्रदूषण का जो संकेतक है, जैसे इसमें घुमा के पूछा है प्रीवियस इसके पेपर में अलग-अलग जो है आपसे एमसीक्यू वाले एग्जाम में, कि शहर के बाहर ही लाइकेन क्यों मिलती है, क्योंकि शहर के अंदर क्या है, बहुत सारे ऑटोमोबाइल्स, वाहन वगैरह हैं, जिसमें कि हम देखते हैं कि प्रदूषण का स्तर बढ़ा रहता है। सभी वाहनों से क्या है, प्रदूषण निकलेगा, तो इसके कारण क्या शहरी क्षेत्रों में क्या लाइकेन गायब हो जाते हैं। और शहर के बाहर जैसे जाएंगे प्रदूषण का स्तर कम हो गया तो वहाँ पे लाइकेन मिल जाता है। तो ये बात ध्यान रखना आपको, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषक नहीं है पूछा है। प्रदूषक दो टाइप के होते हैं, प्राइमरी प्रदूषक और द्वितीयक प्रदूषक। ऐसे प्रदूषक जो जिस भी फॉर्म में एटमॉस्फेयर में रिलीज होते हैं उसी फॉर्म में क्या प्रदूषण फैलाते हैं, तो उनको प्राथमिक प्रदूषक कहा जाता है। जबकि द्वितीयक प्रदूषक क्या है कि प्राथमिक प्रदूषक जैसे ये मान लो पी मान लिया, इसके साथ क्या है कोई दूसरा फैक्टर मान लो उसको एक्स मान लेते हैं, तो दोनों मिलके क्या है पी एक्स बना दिए। कहने का मतलब प्राथमिक प्रदूषक जिस भी फॉर्म में निकला उसी फॉर्म में प्रदूषण फैलाया, तो पी निकला था तो इसी फॉर्म में प्रदूषण फैला रहा है। लेकिन द्वितीयक प्रदूषक क्या है, प्राथमिक प्रदूषक किसी अन्य और कारक के साथ संयुक्त होकर एक नए प्रकार का प्रदूषक बनाएगा, पोल्यूटेंट बनाएगा, उसे हम कहेंगे सेकेंडरी पोल्यूटेंट, ठीक है, द्वितीयक प्रदूषक। तो ये द्वितीयक प्रदूषक कौन सा है कौन सा नहीं है कहा जा रहा है। तो किया ये देखो P A N peroxy acetyl nitrate कहा जाता है। स्मग, स्मग भी क्या है एक प्रकार का यौगिक है, ठीक है, जो भी क्या है द्वितीयक प्रदूषक है, ये भी द्वितीयक प्रदूषक है। सल्फर डाइऑक्साइड क्या है, डाइऑक्साइड है तो एस ओ टू, ये क्या है प्राथमिक प्रदूषक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो देखो सल्फर डाइऑक्साइड है एस ओ टू, और यहाँ पे देखते हैं ऑक्सीजन के साथ मौजूद होगा तो ये क्या है एस ओ थ्री बना सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। तो ये बात आपको क्लियर करनी थी। जैसे कि आपको एक और एग्जांपल ले लो, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड है, एटमॉस्फेयर में क्या है, एटमॉस्फेयर में जल वाष्प है, मतलब पानी है, पानी की बूंदें हैं, तो सल्फर डाइऑक्साइड और एच टू मिलके बना, क्या बना दिया, S two S O four बना दिया। तो ये क्या सल्फ्यूरिक एसिड द्वितीयक प्रदूषक है, सल्फर ट्राइऑक्साइड भी द्वितीयक प्रदूषक है, ये भी, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो ये क्या किया, इसके साथ रिएक्शन किया, ये इसके साथ रिएक्शन किया, तब ये बन रहा है। तो द्वितीयक प्रदूषक प्राथमिक प्रदूषक समझ में आ गया, ये बात ध्यान रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के, अच्छा ये बेसल संधि, आठवां क्वेश्चन, सॉरी आठवां क्वेश्चन, बेसल संधि किसके बारे में है? विषैला कचरा, ई कचरा, जैव चिकित्सा, नगर पालिका का ठोस कचरा। तो बेसिकली टॉक्सिक जो कचरा होता है, टॉक्सिक वेस्ट को लेकर है ये आपका क्या है, बेसल संधि। हाँ, इसमें ई कचरा भी आ सकता है यदि वो प्रदूषण फैलाए तो, ठीक है। तो अगर ये दोनों में है तो प्रायोरिटी इसको देनी है, है ना। यानी कि हम ई कचरा, सभी ई कचरा में क्या टॉक्सिक एलिमेंट या विषैला तत्व नहीं होता, लेकिन हम यदि ई कचरा को लें और उसमें विषैला चीज़ है जैसे कि मरकरी, लेड वगैरह म-, जो है आदि, तो ये सब क्या है, विषैला है, तो उस केस में उसे रोकने के लिए हम क्या करेंगे, इस बेसल संधि के तहत उसे क्या है ट्रीटमेंट करेंगे या उसके अंदर जो है वहाँ पे आपका मैनेजमेंट किया जाएगा और अकॉर्डिंगली जो है आगे का जो स्टेप है लिया जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अम्ल वर्षा अम्ल वर्षा किसके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होती है? Acid rain is result due to the environmental pollution caused by carbon dioxide, nitrogen, carbon monoxide और carbon dioxide, ओजोन और carbon dioxide, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। मुझे लग रहा है कि आप कंफ्यूज हो गए होंगे। चलो मैं आपको इसका तरीका बता देता हूँ। देखो, तीन ही प्रकार के मुख्यतः यौगिक हैं जो क्या करते हैं, अम्ल वर्षा। अम्ल वर्षा मतलब क्या होता है कि वर्षा का वह रूप जिसमें क्या है, एसिड नेचर आ जाता है, एसिडिक प्रकार की जो है बारिश हो जाती है। और एसिड जब सतह आपकी स्किन पे पड़ेगी तो आपको जो है आपकी स्किन जलने का डर होता है। तो ऐसे ज-, ज़मीन में भी क्या है, छोटे-छोटे एनिमल प्लांट है वो भी बर्न हो जाते हैं, वो भी जल जाते हैं। पानी में पड़ेगा तो उसकी टॉक्सिटी बढ़ जाती है या उसकी एसिडिटी बढ़ जाती है। तो जो अम्ल वर्षा है, अम्ल वर्षा के मुख्यतः कारण तीन प्रमुख कारण हैं। एक है H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड, दूसरा है एच एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रिक एसिड, और तीसरा H two C O three यानी कार्बोनिक एसिड। ये कमज़ोर प्रकार का अम्ल है और ये तो रसायनों का राजा कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं एच एन ओ थ्री, ये भी क्या एक प्रकार का पावरफुल एसिड है। पावरफुल एसिड में अगर आपको ध्यान रखा जाए, जो तीन प्रमुख पावर, पावरफुल एसिड हैं, पहला सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है एच सी एल, दूसरा होता है एच एन ओ थ्री और तीसरा होता है H two S O four, ठीक है। ये जो है इसकी क्या है, सबसे पावरफुल एसिड है। तो इसमें देखो ये जो सेकेंड और थर्ड पावरफुल वाले एसिड बन जा रहे हैं यहाँ पे, ये बात ध्यान रखना है। तो अम्ल वर्षा में ये क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल बनते हैं। तो उसका कारण देखो ऑप्शन में है क्या, ये इसमें नहीं है, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, ओजोन नहीं है, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, ये एक्चुअल में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, है ना। तो N O two, N O two ये बनता है। तो कैसे बना इसमें देखो, है ना, यहाँ पे प्लीज इसे करेक्ट कर लीजिए, ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड नहीं है, ठीक है। तो उस केस में ये ऑप्शन क्या हो जाता आपका, डी इसका राइट आंसर होता। तो ये देखो ये जो बन रहा है कैसे बन रहा है, अभी थोड़ी देर पहले चलो इस स्लाइड में देख लेते हैं, उसके बाद इस क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। देखो ये जो है आपका क्या बना, सल्फर डाइऑक्साइड के कारण बन रहा है बोल रहा है, दूसरा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के कारण बोल रहा है, तीसरा carbon dioxide के कारण हो रहा है बोल रहा है। तो तीनों को जल वाष्प के साथ रिएक्शन करेंगे, तो जल वाष्प के साथ रिएक्शन करेंगे तो ये क्या बना, H two S O four बन गया, सल्फ्यूरिक एसिड बन गया, पहला जल वा-, जो अम्ल वर्षा का कारण बन गया। दूसरा क्या बन गया, एच एन ओ थ्री बन गया, नाइट्रिक एसिड बन गया, ये भी क्या है वो, अ, जो है आपका एसिड रेन का कारण है। तीसरा देखते हैं ये क्या है, एच टू सी ओ थ्री बन गया, तो ये क्या है, कार्बोनिक अम्ल। तो सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, कार्बोनिक अम्ल तीनों क्या है, अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार हैं। तो यहाँ पे इस केस में अगर इसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड कर देंगे तो डी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर हो गया आप सभी को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा है, सॉल्व करने का प्रयास करिए। बहुत सरल सा प्रश्न है। दो भिन्न समुदायों के बीच का सम, जो है संक्रांति क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। तो दोस्त एक समुदाय ए है, एक समुदाय जो है बी है।
है ना, ये ए है और ये बी है, ठीक है। उनके बीच का संक्रांति क्षेत्र मतलब ट्रांजिशन एरिया। तो मान लो इतने क्षेत्र में वो क्या है, ट्रांजिशन एरिया है, संक्रमण क्षेत्र है। मतलब यहाँ पे मान लो इसे मैं जल का क्षेत्र मान लूँ, इसे क्या है थल का क्षेत्र मान लूँ, ये क्या है एक्वेटिक है, ये क्या है टेरेस्ट्रियल है। दोनों में क्षेत्र में देखते हैं आधा पानी है आधा क्या है ज़मीन है, ठीक है। कहने का मतलब थोड़ा सा उथला जगह है, है ना। तो उस क्षेत्र में क्या है, उस क्षेत्र क्या कहलाता है, वो क्षेत्र कहलाता है इकोटोन यानी संक्रमिका कहलाता है, ठीक है, संक्रमिका कहलाता है। क्लियर हो गया। और संक्रमिका जैसे कहा जाता है, जैसे कि एक उदाहरण देता हूं, नम भूमि, नम भूमि या फिर वेटलैंड क्या है, इकोटोन का उदाहरण है। क्लियर हो गया। तो ये आपने environment के, environment के कुछ क्वेश्चंस देखे। चलिए अब आगे मूव करते हैं हम technology की ओर। तो science एंड technology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जिसमें कि हम पहला क्वेश्चन देख रहे हैं यहाँ पे, डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी तकनीक से विकसित की गई देश की पहली सबसोनिक, है ना, सबसोनिक है ये, सबसोनिक क्रूज मिसाइल। देखो सबसे पहले वर्ड है यहाँ पे सबसोनिक क्रूज मिसाइल कौन सी है, the country's first subsonic cruise missile develop indigenously by DRDO. तो डीआरडीओ के द्वारा जो विकसित है, डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या है, defence research and development organisation, ठीक है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। और पहली सबसोनिक क्रूज मिसाइल पूछा है। तो यहाँ पे देखना कि क्या-क्या यहाँ पे क्रूज मिसाइल है, निर्भय, प्रहार, नाग और पृथ्वी। पृथ्वी तो क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल है, नाग एंटी टैंक मिसाइल है, है ना। निर्भय इसका आंसर है, याद रखिएगा निर्भय मिसाइल। और याद रखना मिसाइल टॉपिक में एक इंपॉर्टेंट टर्म आता है, इसे भी IGMDP, integrated guided missile development programme, integrated guided missile विकास कार्यक्रम, है ना। उसे डॉक्टर कलाम के नेतृत्व में, है ना, वर्ष अस्सी के दशक में इसे प्रारंभ किया गया था। और भारत ने पांच महत्वपूर्ण मिसाइल बनाने का लक्ष्य रखा था, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश, ठीक है। इसमें पृथ्वी मिसाइल सबसे पहले हमने मिसाइल डेवलप किया। भारत की पहली मिसाइल कौन सा है कहा जाए तो पृथ्वी मिसाइल आप टिक करेंगे। लेकिन यहाँ पे सबसोनिक क्रूज मिसाइल पूछा गया है। क्रूज मिसाइल देखो, क्रूज मिसाइल का जो है वो क्या है, जैसे एरोप्लेन उड़ती है उस, है ना, एरोडायनेमिक पाथवे में इस प्रकार क्या है ये अटैक करती है। जबकि जो बैलिस्टिक मिसाइल है तो बैलिस्टिक मिसाइल क्या करती है, इस प्रकार आपका पैराबोलिक पाथवे में क्या है अटैक करती है, है ना। और यहाँ पे याद रखना एटमॉस्फेयर के बाहर जाती है और ग्रेविटी के भरोसे वो क्या करती है, दुश्मन को अटैक करती है, उसको घातक रहती है, वो, अ, डायरेक्ट उसको अटैक करती है। और क्रूज मिसाइल क्या है, एरोडायनेमिक पाथवे होता है और सीधा जाके इस प्रकार, अ, जो है आप अटैक करती है। तो यहाँ पे वर्ड है सबसोनिक और क्रूज। तो क्रूज मिसाइल तो है अब निर्भय, अब ये सबसोनिक, सबसोनिक कौन सी बला है, ये देखना कि तीन शब्द होते हैं, सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक, जिसके ध्वनि की गति को के साथ हम कंपेयर करते हैं तो उसके बाद उसको हम मैक्स से, अ, जो है रिलेट करते हैं। तो एक मैक्स से कम 0.6, 7, 0.8, 0.9 कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक मैक्स से कम हो तो सबसोनिक।
दो से क्या है आपका तीन मैक के बीच में हो तो सुपरसोनिक, और अगर हम बात करेंगे कि पाँच मैक से ज़्यादा तो हाइपरसोनिक, ठीक है। तो भारत के पास हाइपरसोनिक मिसाइल नहीं है, याद रखना, भारत के पास सबसोनिक और सुपरसोनिक मिसाइल है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल है, ठीक है, जो भी अपने आप में क्रूज मिसाइल है। क्लियर हो गया। दूसरा का आंसर मैंने बता ही दिया कि बैलिस्टिक मिसाइल का प्रक्षेपण मार्ग, the the launch path of the ballistic missile क्या होता है? एलिप्टिकल होता है क्या? नहीं, पैराबोलिक होता है ये वाला, ठीक है, पैराबोलिक होता है, परवलयाकार होता है, ठीक, सर्कल नहीं होता, नन ऑफ दिस भी नहीं है, तो बी इसका राइट आंसर है। भारत की पहली मिसाइल का नाम क्या है? अच्छा, इसका आंसर भी मैंने कर दिया था इसी कंसेप्ट में, है ना, विक्रांत, कावेरी, अग्नि या पृथ्वी। तो पृथ्वी हमारी जो है पहली मिसाइल है, है ना। पटना, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश की तुलना के साथ हमने रिलेट किया था, तो सबसे पहले क्या है आपका पृथ्वी मिसाइल। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है कि वर्ष उन्नीस सौ, वर्ष 2019 में प्रक्षेपित चंद्रयान मिशन टू के रोवर का नाम क्या था? विक्रम, प्रज्ञान, विक्रांत या इनमें से कोई नहीं। तो देखो चंद्रयान टू जब हमने छोड़ा था तो चंद्रयान टू में हमको तीन चीज़ें करनी थी। पहला लॉन्च किए थे, तो यहाँ पे देखना कि ये जैसे मान लो ये चंद्रमा है, ठीक है, और हमने कहाँ से छोड़ा? पृथ्वी से छोड़ा। तो पृथ्वी के बाद जैसे हमने छोड़ा, ये यहाँ पे ट्रेवल करता और इसके चारों तरफ चक्कर लगाता था। ऑर्बिट में चक्कर लगाना उसे कहते हैं ऑर्बिटर। तो ऑर्बिटर था एक है ना। दूसरा था कि यहाँ ऑर्बिट में चक्कर लगाने के बाद धीरे से क्या हम उसकी सतह धरती, चंद्रमा की धरती पे उतरते, तो लैंड करते, तो उसका नाम था लैंडर, ठीक है। और उसके बाद लैंड जैसे ही कर लेते उसके अंदर एक रोबोट निकलता, उसका नाम था रोवर। तो इसको क्या है, नाम दिया गया है प्रतीकात्मक रूप से। ऑर्बिटर चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, इसे ऑर्बिटर ही कहेंगे जो अभी भी चक्कर लगा रहा है और हमको हाई रेजोल्यूशन इमेज भेज रहा है। लैंडर का नाम था डॉक्टर विक्रम साराभाई को समर्पित करते हुए नाम था विक्रम, ठीक है। तो विक्रम इसका उत्तर, इसमें क्या पूछा है, रोवर। तो उसके बाद जो है रोवर का नाम था प्रज्ञान, ठीक है, जो एक रोबोट था। अब लैंडिंग के दौरान लैंडर ही क्या है, डैमेज हो गया, तो रोवर उसके अंदर निकल ही नहीं पाया, मतलब ये दोनों के दोनों क्या हैं, नहीं उतर पाए, काम नहीं कर पाया, ठीक है। अब हमारा जो चंद्रयान थ्री मिशन है, चंद्रयान थ्री मिशन में हम रो ऑर्बिटर नहीं भेजेंगे, हम सीधा क्या करेंगे, लैंडर और रोवर भेजेंगे, और वही वहाँ पे लैंड करेगा और उसके अंदर क्या रोवर निकल के वहाँ की ज़मीन का स्टडी करेगा। तो चंद्रयान थ्री मिशन में क्या नहीं भेजा जाएगा पूछा जाएगा, तो ऑर्बिटर नहीं भेजा जाएगा, क्योंकि ऑर्बिट में चक्कर लगा ही रहा है चंद्रयान टू का, ठीक है, ये बात ध्यान रखना आप। अब चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। भारत का प्रथम मानव निर्मित मानव रहित टैंक है, ठीक है, अनमैंड टैंक। तो अनमैंड टैंक है तो जो महाभारत के जितने जो है कैरेक्टर है, जैसे कि यहाँ पे क्या क्या है, मंत्रा है, अर्जुन है, कर्ण है, भीष्म है, ये सब महाभारत के जो है अलग-अलग प्रकार की इनकी आ, उनके नाम हैं, अलग-अलग कैरेक्टर के नाम हैं। तो महाभारत के जितने भी नाम दिखेंगे वो जनरली वो क्या होते हैं, टैंक होते हैं, ठीक है। तो टैंक होते हैं, याद रखना। तो यहाँ पे मा, मानव रहित टैंक पूछा गया है, तो मानव रहित टैंक का नाम है मंत्रा। मंत्रा क्या है, मानव रहित टैंक है। और अर्जुन क्या है, अर्जुन भारत का पहला टैंक है, इसे डॉक्टर कलाम ने बनाया था, अर्जुन टैंक, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इंद्र क्या है, इंद्र क्या है आपका एक मिसाइल है, नहीं है। यूएई जो है आपका क्या है, पायलट लेस एयरक्राफ्ट, नहीं, इसे हम कहते हैं ड्रोन कह दो, वो ट्रांसलेशन एरर है, ठीक है, ड्रोन लिख दो आप, ठीक है। तो ये वो भी मानव रहित ही होता है, तो नहीं, ये भी आंसर नहीं है। टैंक है क्या, नहीं है टैंक, आपका रडार है, ठीक है, radar, R A D A R, ठीक है। राडार एक होता है जो रेडियो वेव का यूज़ करता है, एक होता है सोनार, है ना, जो साउंड वेव यानी कि वहाँ पे ध्वनि तरंगों का उपयोग करता है, है ना, रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग मतलब रेडियो वेव का प्रयोग करता है। सोनार क्या होता है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, तो यह क्या है, साउंड ध्वनि तरंगों का उपयोग करता है। एक और होता है लीडार, ठीक है, वो क्या है, light imaging, light imaging detection and ranging, तो ये क्या है, प्रकाश तरंगों का क्या है, प्रयोग करेगा, ठीक है। तो फिलहाल हमको समझना है इसका आंसर क्या है, आठ का क्या है आपका सी, रडार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं आगे। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है आपका 11 मई उन्नीस को राजस्थान के पोखरण में परमाणु स्थल पर दूसरा भारतीय परमाणु परीक्षण किया गया था, जिसका नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा, शक्ति 98, ऑपरेशन ड्रैकुला या इनमें से कोई नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे तो देखा जाए भारत ने दो बार परमाणु परीक्षण किया है, एक 1974 में किया, इसे पोखरण वन कहते हैं, और एक उन्नीस में किया गया था, उसे हम कहते हैं शक्ति 98। 98 से याद रखना, ये उन्नीस में हुआ था और इसका नाम था, इस मिशन का नाम था शक्ति 98। 1974 में जब पोखरण वन किए थे तो उस समय इसका नाम था स्माइलिंग बुद्धा, ठीक है। तो याद रखना उन्नीस के बाद भारत क्या है, भारत के पास परमाणु बन बम जो है बन गया था, ठीक, ये बात ध्यान रखना है। तो शक्ति 98 इसका आंसर है, ठीक है। ये बात को आपको क्लियर हो गया होगा आई थिंक। आगे बढ़ते हैं। ये है निम्नलिखित में से कौन सा रिएक्टर भारत का अनुसंधान रिएक्टर है, which of the following reactor is the India's first research reactor. तो साइरस, कामिनी, ध्रुव, अप्सरा। तो फर्स्ट रिएक्टर 1954 में बना था, ये है एक रिसर्च रिएक्टर था, अनुसंधान रिएक्टर।
ठीक है, तो ये इसका आंसर है। उसके बाद देखते हैं हाइड्रोजन बम के सिद्धांत पर आधारित है। हाइड्रोजन बम, ये नौवां क्वेश्चन है, है ना। हाइड्रोजन बम के सिद्धांत पर आधारित है, क्या है, कौन सा है? नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, ए और बी, उनमें से कोई नहीं, न्यूक्लियर फ्यूजन और न्यूक्लियर फ्यूजन, है ना। तो याद रखना नाभिकीय विखंडन न्यूक्लियर फ्यूजन पे आधारित होता है एटम बम। ठीक है, तो परमाणु बम जो होता है आपके न्यूक्लियर फ्यूजन पे, परमाणु विखंडन पर आधारित होता है, और नाभिकीय संलयन यानी फ्यूजन पर आधारित होता है हाइड्रोजन बम। ठीक है, कौन सा सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता है कहा जाए तो हाइड्रोजन बम। ठीक, आपको ये बात ध्यान रखना है कि न्यूक्लियर फ्यूजन में यानी नाभिकीय संलयन में जितनी ऊर्जा निकलती है, नाभिकीय विखंडन में उससे ऊर्जा कम निकलती है, इसलिए नाभिकीय संलयन में ज़्यादा ऊर्जा निकलने के कारण ज़्यादा पावरफुल है, शक्तिशाली है। ठीक है, चलिए last question of today's session, that is national remote sensing centre NRSC कहाँ स्थित है? कानपुर, देहरादून, लखनऊ और हैदराबाद। तो यहाँ पे देखना इसरो का एक महत्वपूर्ण सेंटर है, रिमोट सेंसिंग के दो बड़े-बड़े सेंटर हैं, एक होता है एनआरएससी, ये मैं कई बार ट्रिक में बता चुका हूँ, एनआरएससी, और एक होता है Indian Institute of Remote Sensing IIRS। तो यहाँ पे ये दोनों देखो, ने, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर दिया हुआ है ना, राष्ट्रीय national remote sensing centre NRSC, और मैं यहीं पे फिर नीचे लिख देता हूँ कि Indian Institute of Remote Sensing, तो आपको कंफ्यूजन होता है। तो याद रखना एन से स्टार्ट होने वाला का आपको सीधा एक ट्रिक बता देता हूँ, नेशनल हाईवे में आप जा रहे हैं, आपको ट्रैफिक पुलिस ने पकड़ा, आपको आईडी मांगा, ठीक है, तो एन से स्टार्ट होने वाला रिमोट सेंसिंग का सेंटर हैदराबाद एच से स्टार्ट होगा, तो इसका आंसर क्या है आज का एच है, हैदराबाद है। और अगर Indian Institute of Remote Sensing होता तो उस केस में डी मतलब देहरादून, तो देहरादून इसका आंसर होता, ठीक है। लेकिन आई आई आर एस तो पूछा नहीं है यहाँ पे, तो आपको पूछा एन आर एस सी, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ये ट्रिक याद रखना, ये कई दफ़ा एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है एग्जाम हॉल में। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, किसी प्रकार का डाउट है तो आप पूछिए, I will definitely answer you. तो आज के लिए इतना रखते हैं, thank you so much, have a nice day.